अब बात होगी पाकिस्तान के सियासी संकट की। ये सियासी सर्कस भी कहा जा सकता है जो लगातार जारी है।
पाकिस्तान में आज क्या होगा? क्या इमरान की कुर्सी बचेगी या जाएगी? सुप्रीम कोर्ट में इमरान पर आएगा फैसला। फैसले से पहले इमरान ने चला केयरटेकर पीएम का पैंतरा। शहबाज वर्सेस इमरान, किसका होगा पाकिस्तान? इमरान खान की कुर्सी गई तो जेल पक्की। IndiaTV पर इस्लामाबाद से एक एक ब्रेकिंग न्यूज।
पाकिस्तान का सियासी सर्कस लगातार जारी है। इमरान वर्सेस विपक्ष के बीच चल रहे हाई वोल्टेज मैच की पिच अब वहां की सुप्रीम कोर्ट है, जहां से यह तय होगा कि इमरान प्रधानमंत्री की कुर्सी पर रहेंगे या फिर उनका अगला ठिकाना जेल होगा। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, विपक्ष ने इमरान के फैसले के खिलाफ अपील कर दी है। संसद भंग करने के केस में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी है। आज दोपहर साढ़े बारह बजे सुप्रीम कोर्ट में फिर से सुनवाई होगी। संसद भंग करने के राष्ट्रपति के आदेश पर आज पाकिस्तान की सर्वोच्च अदालत अपना फैसला सुना सकती है। विपक्ष की मांग है कि इमरान पर आर्टिकल सिक्स के तहत कार्रवाई हो, यानी विपक्ष ये चाहता है कि इमरान पर देशद्रोह के कानून के तहत कार्रवाई की जाए। हालांकि सोमवार को चीफ जस्टिस ने जल्दबाजी में फैसला देने से मना कर दिया। आज पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में डेप्यूटी स्पीकर के फैसले पर भी सुप्रीम कोर्ट का आदेश आएगा। कोर्ट आज इमरान की पार्टी पीटीआई का पक्ष सुनेगी। आप सबसे पहले ये समझ लीजिए कि इस्लामाबाद में आज क्या होगा। पहली बात तो यही है, संसद भंग करने पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। दोपहर साढ़े बारह बजे सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू होगी। इमरान पर आर्टिकल सिक्स के तहत विपक्ष कार्रवाई की मांग कर रहा है। देशद्रोह के तहत इमरान पर कार्रवाई चाहता है विपक्ष। आज इमरान की पार्टी पीटीआई का पक्ष सुप्रीम कोर्ट में सुना जाएगा। आज इमरान की पार्टी अपना पक्ष सुप्रीम कोर्ट में रखेगी कि संसद भंग करने का जो उनका ये फैसला है ये कहां तक उचित है। इस पर आज सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई का पक्ष सुना जाएगा।
एक और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है तो दूसरी ओर इमरान कैंप में क्या चल रहा है ये भी आपको बताते हैं। इमरान ने पीटीआई की एक अहम बैठक बुलाई है। पीटीआई के संसदीय बोर्ड की बैठक बुलाई गई है और चुनाव से पहले टिकट बंटवारे पर चर्चा होनी है। यानी इमरान खान एक तरह से पूरी तैयारी कर रहे हैं चुनाव में जाने की। इमरान ने केयरटेकर पीएम के लिए अपना नाम भी राष्ट्रपति को भेज दिया है। केयरटेकर पीएम के लिए उन्होंने रिटायर्ड जस्टिस गुलजार अहमद का नाम सजेस्ट किया है। लेकिन हर किसी की नजर आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट पर टिकी हुई है, जहां इमरान की किस्मत का फैसला होगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का क्या असर होगा यह भी अब आपको समझाते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला किया कि संसद भंग करना सही है तो यह इमरान की जीत होगी। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला किया कि संसद भंग करना असंवैधानिक है तो यह विपक्ष की जीत होगी। अगर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि अविश्वास प्रस्ताव पर डिप्टी स्पीकर का फैसला ही सही है, अविश्वास प्रस्ताव खारिज करना गलत है, तो विपक्ष की जीत होगी। दोनों पॉसिबिलिटीज हम आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ने डेप्यूटी स्पीकर के फैसले को गलत बता दिया तो फिर यह विपक्ष की जीत होगी। अगर सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि इमरान पर आर्टिकल सिक्स लागू करने की विपक्ष की मांग को ठुकरा दिया तो ये इमरान खान की जीत कही जाएगी। लेकिन अगर फैसला इसके ठीक उलट आया तो फिर आर्टिकल सिक्स यानी कि देशद्रोह का मामला बनता है और विपक्ष को जश्न मनाने का एक बहाना मिल जाएगा। पाकिस्तान में किसकी सरकार रहेगी या नई सरकार बनेगी, ये सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर ही निर्भर करता है। और इस बीच इमरान खान अलग अलग फोरम पर पाकिस्तान की जनता से संवाद किए जा रहे हैं। सोमवार को इमरान खान ने फिर कहा कि वो चुनाव के लिए तैयार हैं।
हमने <clears throat> फैसला किया इलेक्शन करवाने का। हमने असेंबली, मैंने और मेरी टीम ने असेंबलीज डिसॉल्व कर दी। वो क्यों की? क्योंकि डेढ़ साल से, बल्कि साढ़े तीन साल से ऑपोजिशन बार बार ये कहती थी कि हुकूमत नाअहल है, ये अवाम में जाएगी तो अवाम अंडे मारेंगे इनको और इन्होंने मुल्क तबाह कर दिया। तो ये साढ़े तीन साल से और बार बार कह रहे थे कि जी प्राइम मिनिस्टर फिर से इलेक्शन इस्तीफ़ा दे यानी इलेक्शन करवाए। तो <clears throat> मैंने तो वो कर दिया, मैंने तो अनाउंस कर दिया इलेक्शंस। तो सवाल अब ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट क्यों चले गए हैं? बीस से पच्चीस करोड़ रुपया दे के पार्लियामेंटेरियंस के ज़मीर खरीद के क्या हुकूमत बनाना ये बेहतर है, या एक पब्लिक के पास जाएं कि जी इलेक्शन हो, जो पब्लिक जैसे वोट देती है।
तो मैं आवाम को सिर्फ ये भी बताना चाहता हूँ कि ये क्यों चाहते हैं कि हुकूमत बहाल हो और इन किसी तरह ये जो उन्होंने ख़रीदे हुए हैं लोग, इनके ज़रिए गवर्नमेंट में आए। सबसे पहले इसकी वजह ये है कि इनकी कोशिश मेरी साढ़े तीन साल में एक ही कोशिश रही है एनआरओ लेने की। एनआरओ का मतलब ये है कि इनके ऊपर करप्शन केसेस हैं, बेल पे हैं, शहबाज शरीफ भी बेल पे है, वो, वो, वो उसका बेटा भी बेल पे है, ये दो भागे हुए हैं वो भी करप्शन केसेस पे, नवाज शरीफ कन्विक्टेड है, मुजरिम करार दिया गया है, उसके बेटे भागे हुए हैं बाहर, इसहाक डार भाग बाहर जो समधी है नवाज शरीफ का वो भी है, उसके बेटे भी बाहर भागे हुए हैं। तो ये क्या चाहते हैं कि, कि क्यों चाहते हैं गवर्नमेंट, जब कह रहे हैं कि जी गवर्नमेंट को रिजाइन करके साढ़े तीन साल कह रहे हैं कि इलेक्शन करवाओ। इनकी सारी कोशिश ये है कि ये इख्तदार में आएंगे, ये आके नैब को ख़त्म करेंगे, इनके केसेस ख़त्म होंगे और ये होगा एनआरओ टू लेंगे। ये चाहते हैं कि एनआरओ भी मिल जाए, अपने अंपायर्स भी खड़े कर दें, अपने ऑफिसर्स भी खड़े कर दें, इलेक्शन कमीशन में भी जो दो रह गए हैं वो भी अपने लोग डाल दें। तो एक जो सारी ज़िंदगी इन्होंने फिक्स मैचेस खेले हैं, इनका सिर्फ कोशिश ये है कि मैच ये सिर्फ जीते अंपायर्स को साथ मिलवा के। तो ये इनकी पूरी कोशिश है कि इलेक्शन कमीशन जो भी ब्यूरोक्रेसी, वो नीचे सारा अमला इलेक्शन वो सारा पहले तैयार करके फिर ये इलेक्शन की तरफ जाए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।